नमस्कार, स्वागत है, मैं हूँ कृष्णा रंसिंग और आप देख रहे हैं यूटूब चैनल एजुकेशन पोडल कृष्णा अठारवी लोगसभा के 543 सदस्यों को चुनने के लिए भारत में 19 अपरेल 2024 से 1 जून 2024 तक लोगसभा आम चुनाब होने हैं चुनाब साथ चरणों में संपन्न होगा, कुल 44 दिन लगेंगे और इसका परिणाम, इसका रिजल्ट 4 जून 2024 को जारी होगा पिछले वीडियो में हम लोग पर्थम मतदान अधिकारी अर्थात P1 के कार्ज और कर्तब की चर्चा किये थे विश्टिश रूप से उसकी जानकारी पराप्त किये थे, अधि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक एवलेबल है, आप चाहे तो देख सकते हैं आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दूतिये मतदान अधिकारी अर्थात P2 के क्या कार्ज है, क्या कर्तब है, इसकी चर्चा विशेश रूप से करेंगे यह वीडियो खास करके आपकी सहायता, आपकी मदद के लिए बनाया जा रहा है आप अंतिम रूप से चुनाव आयो के नियमों और निर्देशों का ही अनुपालन करेंगे हम लोग यहाँ पे बात करेंगे आज, P2 अर्था दूतिये मतदान पदाधिकारी इसके क्या कार्ज है, किन-किन बातों को विशेश रूफ से ध्यान रखना है, उसकी चर्चा करेंगे तो दूतिये मतदान पदाधिकारी का जो महत्तपूर्ण कार्ज है, वह पहला है मतदाधा रजिस्टर 17 को, जिसे 17 एभी का सकते हैं, उस पे मतदाधा की जो आवस्यक परविश्टिया है, उसकी इंट्री करेंगे आवस्यक प्रविष्टियां उसमें डालेंगे उसके बाद उसका दूसरा महत्पूर्ण कार्ज है मतदाता परचीव ही जारी करेंगे इसकी जानकारी हम लोग आगे करेंगे बोर्ड पर आगर के विस्तित रूप से उसके बाद तीसरा कार्ज है अमिट स्याही भी लगाना काम की अधिकता P2 के पास होने के वज़े से समान रूप से देखा जाता है कि यह जो अमिट स्याही लगाने की परकिरिया है वह P3 को दे दिया जाता है लेकिन जो निर्देश है जो इंस्ट्रक्शन है वह P2 का ही होता है P2 के लिए ही होता है कि वह अमिट स्याही भी वही लगाएंगे तो अमिट स्याही लगाने का प्रोशेस है कि अधिकोई मतदाता P1 के पास सारी जांच परकिरिया पूरी होने के बाद वह आगे जब आते हैं पीटू के पास है जब पीवन के पास सारी प्रक्रिया हो चुकी मतदाता की तो पीटू के पास वह आएंगे तो पीटू स्याही लगाने की प्रक्रिया को इस प्रकार से निर्वहन करेंगे कि उनकी बाएं हाथ की जो अंगुलिया है इसे आप देख सकते हैं सपस्टूप से तो बाए हाथ की अंगुलिया में जो तरजनी है यहां से नाखुन से प्रारम करके उसकी इसकीन तक स्याही लगानी है जो अमिट्स यह होती है जल्दी मिठती नहीं है अधी यह अंगली नहीं हो सनजोग से किसी कारणवसिया अंगली कटी हुई हो तो इसके बाद यह जो मद्धिमा अंगली है यह मिडिल फिंगर इसमें भी उसी परकरिया से लगाएंगे अधी यह भी अंगली नहीं हो तो यह अनामिका में नाखुन से इसकीन तक लगानी है आपको अमिट स्याही उसके बाद यह भी अंगली अधी नहीं हो तो यह जो कनिष्ठा अंगली है इसमें लगानी है स्याही और अधी यह भी अंगली नहीं हो तो उस इस्थिति में आपको यह जो बाएं हाथ का अंगु में भी उसी प्रकार से प्रारम करेंगे सबसे पहले तरजनी से प्रारम करनी है तरजनी से उसके बाद यह अधी ना हो तो मध्धमा से प्रारम करेंगे मध्धमा ना हो तो अनामिका से प्रारम करेंगे अनामिका ना हो तो कनिष्ठा से उसके बाद कनिष्ठा ना हो तो उस इ हुई हो तो जहां से यह भाए हाथ की अंगलियां कटी हुई हो जहां से थूठो तो इस अस्थान पे आप उसको निसान लगाएंगे अमिठ्सstillाही का और यह भी अधी नहीं हो इस इस्तिति में अनि यह जो पार्ट है यहां तक अधी ठूठो तो वही प्रक्रिया प्रारंभ करते हुए आप फिर यह जो दाएं हाथ का यहां पे ठूठा यहां से लगाएंगे और अधी दोनों आपका यहां पे ठूठ उस मतदाता का नहीं हो तो वहीं स्थिति में मत-दाता के यहांपे गंधा पे निशान लगाना है और यही परक्रिया पूरी कर लेनी है ऐसी बहुत कम ही स्थितिया उत्पन होती है लेकिन जो निर्देश है जो नियंब है उसको हम लोग यहां पे समझ लेते हैं दिया तो अगया demi शाही लगाने की परक्रिया एक होता है proxy ハइसे प्रतिनिध ही मत कहा ज़ता है proxy Booter वह होते हैं जो देश की सीमा पर है देश की सरहद पर देश की सुरक्षा के लिए लगे हुए है duty में या तो कहीं वी किसी भी भाग में सैनिक है वह duty पे लगे हुए हैं, अपने कर्तब को निर्वहन कर रहे हैं, उन्हें बोट देने की अधी जिग्यासा है और निशित रूप से बोट देते ही हैं, तो वह इसे बोटर proxy voter के रूप में जाने जाते हैं, और वह एक दूसरे व्यक्ति को परतिनिधी के रूप में बोट देन इसके मधमा में नाखुन से इसकी तक उसको अमिट स्याही लगानी हैं, यह हो गया प्रोक्सि वोटर के लिए अधी कोई बेक्ति अंधे हो, सिथिलांग हो, तो उस बेक्ति के साथी अधी उसकी सहयता के लिए आते हैं, 18 साल से उपर होना चाहिए वह इसे बेक्ति की उम्र तो उन बेक्ति के दाएं हाथ की तरजनी, यह हो गया आपका दाएं हाथ और दाएं हाथ की जो तरजनी है, यहाँ पे नाखुन से इसकी तक अनिकि नाखुन से चम्री तक उसी परकार से अमिट स्याही को लगाना है, तो यह होगा स्याही लगाने की परकिरिया हम लोग क्लियर हो जाएगा तो मतदाता रजिस्टर 17 को का प्रारूप इस प्रकार से दिया हुआ रहेगा को एक रजिस्टर मिलेगी पीटू को उसमें करम संख्या सबसे पहले होगी और करम संख्या में एक दो तीन चार पांच से प्रारंभ हो करके कुल अंतिम पेज पे आप जाएं निर्वाचक NAM Republicans लिए निर्वाचक की करम शंख्या इसका थोड़ा सा मौ समझ लेते हैं पढ़कर तो करणिहां उसके बाद परिष्टी किस प्रकार से करनी है समझेंगे पहसान के रूप में P1 के पास जब पहसान करा करके P2 के पास आएगा तो वहीं पे आपको विशेश धिहान रखनी है कि वह जो P1 है वह जोर से बोलेंगे क्योंकि पोलिंग एजेंट जहां पे उपस्थित है उन तक भी आवाज जानी चाहिए और उसी करम में आपको सेंसेट प्रस्तुत दस्तावेज का अब्योरा इसमें डालना है इसको भरने के लिए हम लोग सीखेंगे फिर मदाता का हस्ताक्षा अधिवह स्ताक्षर करना जानते हो तो हस्ताक्षर करवाएंगे या तो फिर अंगुठा का निसान लगाएंगे उसके बाद यहां पे टिपनिया अभी कुछ लिखनी पड़ती है तो सभी के लिए टिपनिया नहीं लिखना जरूरी है कुछ ऐसे हैं प्रोक्सी वोटर है या तो फिर टेंडर वोटर है या कुछ वैसी स्थितियां हुई जो कि नियम 49-0 49-m 49-a में के तहत कुछ परक्रियाएं हुई तो उस अनुसार से य तो मतदाता पीवन के पास परची लेकर के आएगा पॉलिंग एजन्ट जो बाहर में बैठा हुआ है हर पार्टी की दो कम से कम दो पॉलिंग एजन्ट होती है एक आपका जो बूत है उसके अंदर वहां पे बैठे रहेंगे अपनी जो बोटर लिस्ट है उसमें मिलाते चल प्रचाहां बाटी जा चुकी है परचियान मिल चुकी है अधि विशायस परसिति में परची उनके पास उपलवद नहीं हो पाई किसी कारण वस वहां पर बूत के बाहर भी उन्हें परची मिल सकती है तो निरवाचक नाममली में निरवाचक की करम संख्या कोई मतदाता आया तो उसकी करम संख्या सपोज किजिए वोटर लिष्ट में 15 है तो उस परची के अधार पर उस परची की सहता से आपको खोजने में आसान होगी यह पीवन का काम है लेकिन पीवन का जो कार्ज होगा वह पीटू भी उसका फॉलो करेंगे तो यहां पर पंदरह उसे वोटर लिष्ट में उस मतदाता का नाम है तो पंदरह करम संख्या लिखा गया निरवाचक द्वारा अपनी पहसान की सबूत में अनिकि अपना पहसान किस अधार पर उन्होंने करवाया पीवन के पास सपोज कि यह किया है वोटर जो भोटर आईडी कार्ड है इपिक वह लेकर के आया है तो यहां पर अंतिम उसका जो चार डिजिट है उसको लिख देंगे इपिक कुछ भी हो तो इस चार डिजिट लिखेंगे उसके बाद य आपका इंक पेड़ रखा रहेगा उसकी सहायता से यहां पर थंब इंप्रेस दिलवाना है उसके बाद टिपनि में इसमें कुछ भी नहीं लिखना है तो कि आसा समान्म अधाता है इसमें कुछ लिख ही नहीं जाएगे उसके बाद कोई ऐसे मत दाता पोहुंचा जो की उस उसके पास परची है क्रम संख्या उसका सपोज किजिए कि उस परची के आधार पर 200 है तो 200 आपने लिख दिया अब वह मत दाता इपिक के साथ है बोट देने के लिए नहीं आया उनके पास आधार कार्ड है उसकी सहायता से आया तो यहां पर अधर लिख देंगे ओ लिख देंगे इतना से ही सुचित हो जाएगा और आप अधिविसेश आपके पास समय है बचता है तो ओ टी एच ए आर भी लिखेंगे लेकिन लिखना इतना उचित नहीं है सिर्फ आप ओ डाल देंगे इससे असपस्ट हो जाएगा कि यह आधर जो पहसान पत्र है उसकी सह साहता से बोट डाला और इपिक से यह डाला है तो अंतिम रूप से होता क्या है कि पूछा जाएगा यह फॉर्मेट भरने के लिए आता है कि अधर से कितना मतदान पड़ा और इपिक जो कि भोटर कार्ड है उसकी साहता से कितना पड़ा तो यह आसानी से आप इसका डाटा इसका व्योड़ा आप प्रस्तूत कर सकते हैं उसके बाद उसी अनुसार से मतदाता का हस्ताक्षर यहाँ पे हो जाएगा उसके बाद टिपनिया भी यहाँ पे कुछ नहीं लिखी जाएगि सामाने रूपसे अब सपोस किजिए कि कोई मतदाता तीसरा मतदाता आया वह पीवन के पास परक्रियाएं पूडी करके चला गया पीटू के पास भी चला गया उसके बाद पीथरी के पीथरी के पास गया उन्हें बैलेट मिला और वहां से उनकी मन्षा हुई हम बोट नहीं डेंगे हमें बोट नहीं देना है तो 49-0 के तहत यहां पर चलिए उसमत दाता का 201 है और यह इपिक से आया देने के लिए इपिक लिख लेंगे फोर डीजिट अंतिम का उसके बाद उन्होंने सिगनेचर भी किया और अन्तता वह बोट देने से मना कर दिया तो यहां पर 49-0 के तहत जो टिपन्या होगी कि मत देने से उन्होंने इनकार किया तो यहां पे टिपन्नी में आपको देना होगा कि मत देने से इनकार किया। इस तरह से टिपन्नी में आपको फिलफ करनी है। उसके बाद 49 M के तहद भी कुछ ऐसे मत दाता होंगे, जो कि आचार सहिता के नियम का उलहंगन करेंगे। आनि कि वह कुछ ऐसी बाते करेंगे, कुछ इस तरह की बात करेंगे, जो कि नियम के खिलाफ है, निर्वाशन आयोग के, तो उन्हें आपको मतदान देने से रोकना है, और उसकी टिपन्निया में यहां पे फिर देना है, कि इन्होंने अचार सहिता के नियम का पालन ना किया, उलहंगन किया, उस इस तिद में टिपन्निय में आपको यहां पे लिखनी है, तो इस प्रकार से एक सो, एक हजार पांसोन कि 15100 मत्दाता का आप इस मत्दाता रेजिस्टर में इंट्री कर सकते हैं तिया तो उसके बाद मत्दाता पर्ची का यह एक नमूना है इसे भी आप समझ लें निर्वाचक की करम संख्या, निर्वाचक की जो करम संख्या है, तो पहला मतदाता 15 है, तो यह 15 यहां पे लिख देंगे, उसके बाद निर्वाचक नामावली में यथा परविष्ट निर्वाचक की करम संख्या, तो इसमें निर्वाचक की करम संख्या में यहां पे ध्यान पहला मत दाता है, तो करम संख्या में एक जाएगा, थोड़ा सही से हम लोग सुधार लें, एक होगा, उसके बाद निर्वाचक नामावली में परविष्ट निर्वाचक की करम संख्या तो यह 15 है, इसको 15 से तेजी से आपको लिखना है, वहाँ पे समय आपको लिखने में ही जाएगा, उसके बाद मतदान अधिकारी का लगू हस्ताक्षर, यह जो मतदान परची है आप रात में ही सामें ही 50-50 का बंडल बना लेंगे, और उसमें आपका जो लगू हस्ताक्षर है, पीटू का जो कारज है, जो जिस अस्थान पे है, लगू हस्ताक्षर छोटा में, से आप संचीक्त में कर लेंगे इस प्रकार से करके ही रखेंगे और विशेश रूप से आपको निर्वाचक की क्रम संख्या निर्वाचक नामावली में अथा परविष्ट निर्वाचक की क्रम संख्या यही दो ही वाते लिखनी है और यह चीज पी थरी के पास जा करके कॉल तो आपकी जो गती है आपका जो इस फीड है वह बढ़ जाएगी और बढ़ने के करम में आप फिर इससे अभ्यस्त हो जाएगे और यही काम आपके लिए आसान लगने लगेगा बस आज के वीडियो में हम लोग इतनी ही चर्चा करने के लिए उपस्थित हुए थे मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टोपी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद